हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे हमारी next poem Rain on the Roof. जैसा कि टाइटल से ही हम समझ सकते हैं, यह पोएम रेन से जुड़ी है। यहाँ पोएट अपने घर की छत पर बारिश से जुड़ी कुछ यादें बताते हैं। Now the poem. When the sky is covered with dark clouds and it starts raining, have you ever listened to the patter of soft rain on the roof? What thoughts flashed through your mind as you heard this melody of nature? Read the poem to find out what the poet dreamed of while listening the rain. यहाँ पर हमने जैसा कि समझ लिया है कि ये पोएट कैसे, पोएम कैसे जुड़ी है, रेन से। जब आसमान घने काले बादलों से भर जाता है तो बारिश होने लगती है। क्या आपने कभी छत पर गिरती हुई बारिश की बूंदों की आवाज़ सुनी है? यहाँ पर जो पैटर वर्ड दिया है उसका मतलब होता है रेन ड्रॉप्स, मतलब बारिश की बूंदों की आवाज़। क्या आपने बारिश की बूंदों की आवाज़ सुनी है? आपके दिमाग में क्या ख्याल आते हैं? अब पोएम पढ़ेंगे यह जानने के लिए कि पोएट क्या ड्रीम करता है जब वह बारिश की आवाज़ को सुनते हैं तब। कौन? Poet. Now I recite the poem. When the humid shadow hover over all the starry spheres and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears, what a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. अब यहाँ पोएट क्या कह रहे हैं, जब काले घने बादल आसमान में छाए हैं। यहाँ पर ह्यूमिड शेडो का मीन्स होता है cloud, means rainy clouds which is full of moisture, बादल जो नमी से भरे हों। Starry spheres means, starry spheres refers to sky, starry means stars and sphere means sky. ठीक है, जब काले घने बादल आसमान में छाए हैं, मंडराते हैं, ओवरऑल मीन्स मंडराना, मंडराते हैं तारों से भरे आकाश में। मेलनकली मीन्स सैड, दुखी मीन्स वो जो स्काई है, आसमान है, रोता है और उसके रोने से जो आँसू निकलते हैं, इससे पोइट का कहना है वो रेनी टीयर्स हैं, जिसे हम बारिश कहते हैं। ब्लिस मीन्स हैप्पीनेस, खुशी। पोइट कहते हैं जब बाहर बारिश हो रही हो, कॉटेज चैम्बर मीन्स बेडरूम, और तुम बेडरूम में बैठे हो या लेटे हो तो कितना अच्छा लगता है कि तुम अपने पिलो तकिए को दबा रहे हो जिस पर लेटे या लेटे हुए हो, और तुम बारिश की बूंदों की आवाज़ को सुन रहे हो, मीन्स उस आवाज़ को अपने रूम में बैठे बैठे या लेटे लेटे सुन रहे हो।
मीन्स यहाँ पर पोइट क्या कहना चाह रहे हैं? यहाँ पोइट कहते हैं, आप अपने रूम में अपने बेड पर हैं, आपने तकिया लिया हुआ है, जब बारिश आ रही है और उसकी आवाज़ आपको बहुत अच्छी लगती है। Every tinkle on the shingles has an echo in the echo in the heart and a thousand dreamy fancies into busy being start and a thousand recollections weave their air threads into woof as I listen to the patter of the rain upon the roof. Tinkle का मतलब क्या होता है? वही बारिश की बूंदें, बारिश की बूंदों की आवाज़, same as patter. Shingles means tiles, जो छत पर लगी होती हैं टाइल्स, उसको बोलते हैं। एको का मीन्स होता है रिपीटेड साउंड। जब हम किसी खाली रूम में बैठते हैं तो जो आवाज़ रिपीट होती है वही रिपीटेड साउंड को इको कहते हैं। अब पोइट यहाँ पर क्या कह रहे हैं? बारिश की बूंदों की टाइल्स पर जो आवाज़ आती है तब मेरे दिल में भी आवाज़ आती है। अब वे कह रहे हैं ड्रीमी फैंसीज का यहाँ पर मतलब है कि अचानक से सपने आना, मन में सपने आना, और मैं सोचने लगता हूँ, मैं सोचने लगता हूँ मतलब पोएट सोचने लगते हैं पुरानी यादें। रिकलेक्शन मीन्स पुरानी यादें हवा के झोंके से आने लगती हैं मन में। किसके मन में आने लगती है? पोएट के मन में। मीन्स पोएट बोल रहे हैं मेरी पुरानी यादें एक एक करके ताज़ा हो रही हैं बारिश की बूंदों की आवाज़ से। जैसे ही मैं बारिश की आवाज़ को, पैटर को सुनता हूँ जो छत पर गिर रही हैं, मीन्स मुझे किसी, मुझे मीन्स पोएट को किसी नए, कोई नए नए सपने आते हैं, बल्कि पुराने यादें भी ताज़ा हो जाती हैं। Now in memory comes my mother as she used in years agone to regard the darling dreamers ere she left them till the dawn. Oh, I feel her found, uh, fond look on me as I list to this refrain which is played upon the shingles by the patter of the rain. अब यहाँ पर पोइट क्या बोल रहे हैं? जब इस तरह की बारिश होती है तो मैं यानी कि पोएट इस तरह की आवाज़ को सुनते हैं तो उन्हें अपनी माँ की याद आती है, जैसा कि वो एक समय थी। ईयर्स एगोन मीन्स एक समय, पुराने समय में, मतलब इससे हमें पता चल रहा है कि या तो वो अभी उनके साथ नहीं है या फिर वो अब नहीं है, इसलिए पोएट ने ऐसा बोला है कि जैसा कि वो एक समय थी।
बिफोर मतलब पहले थी। वे कहते हैं, मेरी माँ मुझे सोने देती थी। ड्रीमर्स यहाँ पर पोएट ने अपने लिए यूज़ किया है। मतलब जो ड्रीमर्स वर्ड है, उसको यहाँ पर पोएट ने अपने लिए यूज़ किया है। कब तक? जब तक कि सुबह ना हो जाए। Dawn means day beginning. Poet कहते हैं, भले ही वो आज मेरे साथ नहीं है, पर ऐसी, ऐसा लग रहा है, ऐसी कुछ यादें हैं जिसकी वजह से ऐसा लग रहा है कि वो मुझे अभी भी देख रही हैं। यहाँ पर जो लिस्ट है, उसका मीनिंग होता है listen and refrain means repeat, but यहाँ पर इसका मतलब है rain sound, same as tinkle और पैटर, इसी के जैसे। ये जो रेन ड्रॉप्स की आवाज़ टाइल्स पर आ रही है, इस वजह से पोएट को अपनी माँ की याद आ जाती है, क्योंकि वे उसे सोने दिया करती थी। कब तक? सुबह तक। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोगों को पोएम बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। और इस पोएम को किसने लिखा है वो मैंने आपको बताया है। क्वाइट स्किनी इसके राइटर हैं। उन्होंने यहाँ पर अपने जो भाव हैं, जो बारिश के बूंदों की आवाज़ से, जो बारिश की बूंदों के कारण उनके अंदर जो भाव आते हैं, जो ड्रीम्स आते हैं, वो उन्होंने यहाँ पर इस पोएम के अंदर प्रेजेंट किए हैं। अच्छी पोएम है, इंटरेस्टिंग पोएम है, अगर आप इसको ध्यान से सुनेंगे तो। Okay, thank you.